लहसुन अक्सर सभी महिलाएं रसोई घर में उपयोग करती होगी, लेकिन अभी तक बहुत सी महिलाओं को इसके उपाय नहीं पता है। इसका उपाय और आप जान जाते हैं तो आपकी सोई किस्मत भी चमक जाएगी। लहसुन के कुछ उपाय बताऊंगा तो आप पहले ध्यान से इस वीडियो को समझिए, इसके बाद आप इस उपाय को करेगा। उससे पहले अगर आप लोग डेली वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए जानते हैं, जो लहसुन होता है खाने में स्वाद बढ़ाने का काम करता है, हम सभी को पता ही मैं और साथ ही साथ आयुर्वेद में बहुत ही गुणकारी औषधि माना गया है। यानी कि अगर कोई बीमार होता है तो लहसुन की औषधि यहाँ पर काम कर सकते हैं। ठीक है, हालांकि इसके बहुत से फायदे होते हैं जो मैं आपको बताऊंगा और ज्योतिष शास्त्र में लहसुन के बहुत ही उपाय बताए गए हैं, बहुत ही उपयोगी उपाय होते हैं। उपाय जो होते हैं वह सी किस्मत को जगाने का काम करते हैं, साथ ही साथ आपके दान की तिजोरी को भी भर देते हैं। तो चलिए मैं आपको एक एक उपाय बताऊंगा, तो आप ध्यान से समझिएगा, सुनिएगा। इसके बाद आप इन सभी उपाय को करेगा। देखिए, पहले उपाय है, अगर आप लाख मेहनत करने के बाद आपको आपका मनचाहा परिणाम नहीं मिल रहा है तो आप इस उपाय को करेगा। कैसे करना है देखिए, जो लोग बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और आपको उसका परिणाम नहीं मिल रहा है जैसा आप परिणाम चाहते हैं, तो इसके लिए आप क्या करेगा, आपको शनिवार के दिन शनिवार के दिन अपने पास में एक लहसुन की काली रखना है। काली का मतलब होता है सिर्फ एक लहसुन, ध्यान रखना, सिर्फ एक लहसुन जो आप रखना है, इसका एक काली आपको अपने पास में रखना है। और जब भी इसे आप अपने पास में रख लेते हैं तो एक दिन बाद इसे आपको हटा देना है। जो से आज आपने इस काली को अपने पास में रखा है तो कल आप इसे अपने पास से हटा दें, यानी कि बदल दें। अब इस उपाय को करने से भाग्य जो साथ होता है, आपका भाग्य भी चमकेगा, साथ ही साधन के मार्ग भी खुलेंगे। यानी कि अगर आपके घर में पैसे नहीं आते थे तो आपके घर में पैसे आएंगे और आपका भाग्य खुल जाएगा और आप जो मेहनत करते हैं उसका परिणाम आपके मनचाहा परिणाम आपको मिलेगा, शुरू मिलना शुरू हो जाएगा। अब चलिए मैं आपको अगला उपाय बताता हूं। अगला उपाय कैसे करना है ध्यान से समझिएगा। उसकी बात करें जैसे कि आप किसी काम को कर रहे हैं, आपको सफलता हासिल नहीं हो रही है, चाहे आप ऑफिस में कर रहे हैं, चाहे आप व्यापार में करें, कहीं पर भी आप कोई भी काम कर रहे हैं, आपको सफलता हासिल नहीं हो रहा है, तो आपको इस उपाय को करना है। मान लीजिए अगर आप ऑफिस जाते हैं, व्यापार करते हैं, तो जो गीत होता है जी गेट से आप अंदर आते जाते हैं अपने व्यापार करने के लिए आपको इस गेट पर ध्यान रखना, पांच लहसुन की कलियां लेना है, ठीक है। आप मान लीजिए पांच लहसुन की काली आपको ले लेना है और उसके बाद आप इसे लाल कलर के कपड़े में लपेट देंगे, यानी कि आपको एक पोटली बनाना है। अब मान लीजिए अपने एक लाल कलर के कपड़े में या फिर दिल दिया, उसे अपनी पोटली बना दिया। अब ध्यान रखिए कि यह उपाय आप कब करेंगे, जब आप अकेले रहेंगे, यानी कि जब इसे आप अपने गेट पर लगे मटका आएंगे तो कोई भी आपको देखे ना, कोई भी आपसे कुछ पूछे ना। ध्यान ऐसा करने से काम में आपको सफलता मिलना शुरू हो जाएगा। जिस भी कार्य में आपको कार्य क्षेत्र में कुछ सफलता नहीं मिल रही थी उसमें आपको सफलता मिलना शुरू हो जाएगा। अब चलिए मैं आपको अगला उपाय बताता हूं। देखिए, अगर आपके घर में हमेशा लड़ाई झगड़े होते हैं, गृह प्रवेश होते हैं, तो आपको इस उपाय को अवश्य करना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि आपकी जो छोटे बच्चे होते हैं वह आपकी बात नहीं मानते हैं, आपके पति पत्नी के बीच में लड़ाई झगड़े होते हैं, तो अगर आपके घर में कुछ इस प्रकार की प्रॉब्लम चल रही है, समस्या चल रही है, तो आप इस उपाय को करेगा। कैसे करना है चलिए बताते हैं। लेकिन अगर आपके घर में हमेशा लड़ाई झगड़े होते हैं या फिर आपके घर में गृह क्लेश होती रहती है, तो आपको इस उपाय को करना चाहिए। लहसुन का यह उपाय बहुत ही कारगर साबित हो सकता है अगर आप इस उपाय को करते हैं। इसे कैसे करना है, आप आपको दही एक कटोरी लेना है। अब उसे दही में आपके साथ लहसुन की काली डाल देना है, साथ काली की लहसुन को डालना है और मान लीजिए अपने साथ काली की लहसुन उसे दही में डाल दी है, तो उसके बाद आप घर की छत पर इसे रख देंगे। कहाँ पर? घर की छत पर आप रखेंगे। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है, साथ ही साथ आपके घर में जो लड़ाई झगड़े होते हैं वह भी दूर हो जाएगी। यानी कि कहने का मतलब है, यह लहसुन जब छत पर रखें, जैसे जैसे लहसुन सूखेगा वैसे वैसे आपके परिवार में प्यार बढ़ेगा, यानी कि लड़ाई झगड़े का माहौल है सब।
कुछ समाप्त हो जाएगा, स्थिति बहुत ज़्यादा सुधारने लगेगी। तो आप एक बार इस उपाय को अवश्य अपनाएं। आओ चलिए मैं आपको अगला उपाय बताता हूं। अगला उपाय आपको कैसे करना है ध्यान से समझिएगा, उसके बाद आप इस उपाय को डोट करेगा। देखिए, अगर आपके घर में अक्सर सभी को नज़र लग जाती है, बहुत से लोग बीमार पड़ जाते हैं, तो आपको इस उपाय को करना है। नज़र तो उसको दूर करने के लिए अगर आपको अक्सर नज़र लग जाती रहती है तो एक नीले रंग के कपड़े आपको लेना है। तो आप पहले एक नीले रंग के कपड़े ले लीजिए और एक लहसुन का टुकड़ा आपको उसे कपड़े में बांध देना है। नीले रंग के नए कपड़े लिए उसे समय आपको एक लहसुन का टुकड़ा बांधना है। इसे अपने घर के दरवाजे पर रखना है जहां से आपको लग रहा है कि कोई यही से लोग के नज़र लग रही है, ताकि वहां पर आप जब वह आदमी को हमेशा दिखता है, इससे क्या होगा, इससे जो नज़र लगने की संभावना है वह काम हो जाएगी और यह उपाय नज़र उतारने में मदद करता है। तो आपको कुछ इस प्रकार से इस उपाय को अवश्य करना चाहिए। आशा करते हैं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा, कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, हर हर महादेव।